Good morning children. Today I am going to teach you subject environmental study, and in this subject I will teach you chapter 1 food production in plants. पौधों में भोजन कैसे बनती है, तो let us discuss it. आप सभी बच्चे जानते होंगे green leaves make the food for the plants. जितने सारे, अ, plants के जो ग्रीन लीव्स होते हैं, हरे पत्ते जो होते हैं, वह भोजन बनाने का काम करते हैं पौधों के लिए। जैसा कि यहाँ पर एक स्ट्रक्चर दिखाया गया है लीव्स का, अ, इस पार्ट्स को हम लोग स्टॉक कहते हैं और इस पार्ट से, अ, एक लंबी सी वेन, अ, क्रॉस करती है, जाती है, जिसको हम लोग मेन वेन या मिडरिब भी कहते हैं। यह मुख्य वेन है लीव्स का। इसके अलावा ये सब लीव्स जो हैं ये ब्रांचेस हैं, वेन्स का ब्रांचेस है, जिसको हम लोग साइड वेन भी कहेंगे। इस वाले पार्ट को लीफ ब्लेड कहेंगे और ये छोर हो गया लीफ का आखिरी छोर, जिसको लीफ अपेक्स भी कहते हैं। तो ये एक फिगर है लीफ का। स्टेम के सहारे, अ, जो रूट से, अ, वाटर या मिनरल्स जो भी जाती है वो, अ, पत्तियों तक जब पहुंचती है तो इसके ही द्वारा, मतलब मेन रिब या मेन वेन के द्वारा ही, अ, पूरे पत्तों तक आती है और इसके द्वारा जो ब्रांच वेन है पूरे पत्तों तक वो उसके मिनरल्स और, अ, को पहुंचाने का काम करते हैं और सी ओ टू का मिनरल और वाटर इस ब्रांच के द्वारा, अ, वेन, साइड वेन के द्वारा पूरे पत्तों तक पहुंचती है। Note, the midrib and side vein have a small tubes. इन दोनों मतलब मिडरिब एंड साइड वेन में बहुत सारे छोटे-छोटे ट्यूब्स होते हैं, जिसको हम लोग दो तरीका से या दो पार्ट में हम लोग बांट सकते हैं, जिसको हम लोग जाइलम कहते हैं और सेकंड को फ्लोएम। जाइलम का काम क्या होता है, यह जो होती है जो रूट्स से वाटर और मिनरल्स को पत्तों तक पहुंचाने का काम करती है, और फ्लोएम का काम होता है जो पत्तों में भोजन जो बनी हुई है उसको वह प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंचाने का काम करता है। Leaves have chlorophyll make the leaf look like green. Leaves में, पत्तों में क्लोरोफिल होती है, जिस कारण से उसका रंग हरा रंग का होता है।
जब हम एक लीफ को देखते हैं गौर से, अगर ये इस छोटे वाले पार्ट को हम लोग कट करके अगर साइड में उसे एक माइक्रोस्कोप से अगर देखते हैं तो मुझे एक तरह इस तरह का स्ट्रक्चर दिखाई देगा जिसको हम लोग स्टोमाटा कहते हैं। जनरली स्टोमाटा दो साइड सेल गार्ड सेल से घिरे होते हैं। इस तरह के सेल को हम लोग गार्ड सेल कहेंगे क्योंकि ये जो है इसको प्रोटेक्शन देने का काम करते हैं। इस बीच वाले स्टोमाटा को प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन देते हैं, इसलिए इसे गार्ड सेल भी कहेंगे। इस स्टोमाटा के थ्रू क्या होता है, इन्वायरमेंट से कार्बन डाइऑक्साइड इसके थ्रू अंदर आती है और इसके थ्रू ऑक्सीजन और वाटर जो है बाहर की ओर निकलती है। अब बात करते हैं how do plants make food, कैसे भोजन बनाते हैं पेड़ पौधे या प्लांट्स। जिस तरह से पीछे देख सकते हो आप, रूट्स में बहुत सारे हेयर होते हैं, टाइनी हेयर्स, जो कि वहाँ से मिट्टी से पानी को एब्जॉर्ब और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करने के बाद उसमें सी ओ टू मिल जाने के बाद वह स्टोमाटा तक पहुँचती है। और these raw materials, जो ये सभी जो रॉ रॉ मटेरियल है जो कि वहाँ पहुँच कर फूड बनाती है या फूड वहाँ पर जाके बन जाती है। और ये सब जो होता है क्लोरोफिल के प्रेजेंस और सनलाइट के प्रेजेंस में होता है, जो कि पत्तों में हरा रंग पाई जाती है जो कि क्लोरोफिल के कारण होती है। और ड्यूरिंग the day मतलब दिन के समय में ये होती है जिस समय हमें सूर्य की रोशनी या पेड़ पौधे को रोशनी जो मिलती है, इस कारण से यह प्रक्रिया आसानी से हो पाती है। इस पूरे प्रोसेस को हम लोग फोटोसिंथेसिस कहेंगे। इस तरह के प्रोसेस में C O two plus H two O, C O two means carbon dioxide, इसमें एच टू ओ मतलब वाटर, दोनों आपस में मिलता है during the day, it means sunlight and chlorophyll, presence of chlorophyll. तो इस तरह से क्या बनता है, ग्लूकोज बनता, ग्लूकोज बनता है, जो कि ग्लूकोज ये भोजन बनाती है, भोजन को कहते हैं ग्लूकोज, जिसके बाद ओ टू रिलीज होता है और वाटर वेपर रिलीज होता है। ये दोनों जो है स्टोमाटा के थ्रू बाहर निकल जाता है। तो ये एक प्रोसेस है। फोटोसिंथेसिस को हम लोग अगर दो भागों में बांट देते हैं तो फोटो मीन्स लाइट और synthesis it means putting together, मतलब सभी को एक साथ मिलाने की प्रक्रिया को फोटोसिंथेसिस कह सकते हैं। अब बात करते हैं कि प्लांट्स में जो भोजन बन जाती है उसका यूजेज क्या होती है। तो प्लांट्स इसका ग्रोथ में, इसके रिपेयरिंग में, अगर कहीं कट जाते हैं तो उसको घाव को भरने में और नए नए सेल्स का बनाने में, और इसके अलावा जो एक्स्ट्रा फूड जो बच जाती है जो कि रूट में, स्टेम में, लीव्स में, स्टार्च ग्रुप में वो परफॉर्म हो जाती है, कन्वर्ट हो जाती है।
इसके अलावा हम लोग देखते हैं food production in same unusual plants. Food production in some unusual plants. Plants के जनरली फोर टाइप्स दिखाए गए हैं, saprophytes, parasitic, desert plants and insectivorous. तो फर्स्ट में हम लोग बात करते हैं सेप्रोफाइटिक, जिसको हम लोग मृतोपजो मृतोपजीवी प्लांट्स भी कहेंगे। इसका जनरली यह नॉन ग्रीन प्लांट्स तो हैं, इनके रंग जो हरे रंग के नहीं होते हैं, जैसे कि मॉल्ट्स और मशरूम। ये जो है जनरली डेड थिंग्स और सड़े गले पत्तों या जानवरों पर निकलते हैं। कुछ प्लांट्स होते हैं जो कि क्लोरोफिल उसमें होते हैं, लेकिन क्लोरोफिल जो है उनके लिप्स के पत्तों के डार्क रेड, पर्पल और पिंक कलर के कारण जो उनके जो क्लोरोफिल है हिडन हो जाते हैं, छिप जाते हैं। इस तरह के पौधों में क्रोटन एंड कोलियस दो प्लांट्स हैं। They prepare own food like green plants. ये भी अपना भोजन तो बनाते हैं, लेकिन जैसे भोजन ग्रीन प्लांट्स बनाते हैं वैसे ही ये भी अपना भोजन बनाते हैं। ये सेप्रोफाइट्स का दो एग्जाम्पल है मोल्ड्स। इस लिप्स में अगर हम लोग देखेंगे तो छोटे-छोटे बहुत सारे डॉट्स इसी को मोल्ड्स कहेंगे, और ये मशरूम है। अब बात करते हैं पैरासिटिक प्लांट्स, परजीवी पौधा। इस तरह के पौधे जो होते हैं जो दूसरे के दूसरे पौधों पर पनपते हैं या दूसरे पौधों के ऊपर जीवित रहते हैं और वहीं से अपना भोजन लेने का काम करते हैं। और जैसे कि अमर बेल, जिसको हम डोडर भी कह सकते हैं। डेजर्ट प्लांट्स, रेगिस्तान में जो उगने वाले जो पौधे होते हैं जैसे कि कैक्टस, इस तरह के पौधे जो होते हैं जहाँ पर पानी बहुत कम होती है वहाँ पर इस तरह के पौधे मिलते हैं। इसके जो स्टेम जो होते हैं उसमें क्लोरोफिल पाई जाती है और स्टेम ही जो होती है इसमें भोजन बनाने का काम करता है और उसमें वाटर भी स्टोर होती है। <clears throat> इसके जो लिप्स होते हैं वो अपने आप को कन्वर्ट कर लेते हैं स्पाइंस में, मतलब कांटों में अपने आप को कन्वर्ट कर लेते हैं, जिससे कि उनका जो वाटर का रिड्यूज है, पानी की कमी या पानी का इन्वेस्टमेंट कम से कम हो सके। इनके जो जड़ होते हैं काफ़ी डीपली होते हैं, मतलब सॉइल के अंदर बहुत ही डीपली होते हैं, जिस कारण से वो अधिक से अधिक पानी को उसके अंदर से ले सके, क्योंकि रेगिस्तानी वाले क्षेत्रों में पानी की बहुत कमी होती है, तो इस तरह के रूट्स वहाँ पाए जाते हैं। अब बात करते हैं इंसेक्टिवोरस प्लांट्स, वैसे प्लांट जो कीड़े मकोड़े खाते हैं। इस तरह के प्लांट्स जनरली उस तरह के, इस तरह के प्लांट्स जनरली ग्रीन प्लांट्स के तरह ही भोजन बनाते हैं, लेकिन इसमें उतनी उन्हें मिनरल्स नहीं मिल पाती है, उतनी उसकी पोषण उन, उन, लेकिन इनको मतलब ग्रीन प्लांट्स के तरह ये भोजन बनाते हैं, लेकिन इनको उस तरह से पोषण नहीं मिल पाती, इसलिए उस पोषण को प्राप्त करने के लिए, उन्हें उस न्यूट्रिशंस को प्राप्त करने के लिए, पाने के लिए वह क्या करते हैं, दो छोटे-छोटे कीड़ों को ट्रैप करते हैं और उसे, उसे अपने, और उसे डाइजेस्ट कर खाने के बाद उसमें से न्यूट्रिशंस या मिनरल्स जो रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करते हैं। इस तरह के प्लांट्स में पिचर प्लांट्स होते हैं। पिचर प्लांट्स में एक होलो ट्यूब्स होता है, जिस तरह से आप देख सकते हो होलो ट्यूब्स होता है। इसमें बहुत सारे नेक्टर मतलब भरे रहते हैं, रंध्र भरे रहते हैं, रस भरे होते हैं, जिसमें बहुत सारे कीड़े अगर आते हैं इसके अंदर जब आती है तो ये ढक्कन जो है अपने आप बंद हो जाता है, और ये जब एक बार जब बंद हो जाती है तो फिर दोबारा खुलती नहीं है। इसके अंदर जब कीड़े जो आते हैं वो ट्रैप हो जाते हैं, फंस जाते हैं, और इसके अंदर जब वो चले जाते हैं तो इसके अंदर डाइजेस्टिव जूस होती है, पाचक रस होते हैं, उसको गला करके उसे खा जान, खाने का काम करते हैं। इस तरह से वेनस फ्लाई ट्रैप है, जो कि इसके जो लिप्स होती हैं या इसके जो इसमें जो हेयर होती है काफ़ी स्टिकी होती है, काफ़ी चिपचिपे होते हैं, ये दोनों खुले होते हैं, लेकिन जब ये इस हेयर पर जैसे ही कोई भी कीड़ा के बैठते हैं तो स्टिकी जो ये, ये जो चिपचिपे पदार्थ है उस कीड़े को, कीड़े को चिपका लेते हैं, और या फिर कह सकते हैं कि यह कीड़े जो हैं उसे हेयर पर चिपक जाते हैं, और जैसे ही इस पर ये चिपकते हैं तो ये अपने आप क्या होता है, बंद होने लगता है, और बंद हो जाने के बाद ये फिर उस कीड़े को खा जाता है, और इस तरीक़ा से वो अपने उस तरीक़ा से उससे अपने उसमें से वो न्यूट्रिशंस को उस कीड़े से लेता है। वेनस फ्लाई ट्रैप। अब हम लोग बात करते हैं independence ind interdependence of plant and animal, मतलब एनिमल और प्लांट्स का एक दूसरे के प्रति अन्योन्य क्रिया या अनु या एक दूसरे पर निर्भरता। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख सकते हो कि जिस तरीक़ा से एनिमल्स और ह्यूमन्स जो हैं सी ओ टू छोड़ते हैं, जिसके थ्रू क्या होता है, पेड़ पौधे उसका यूज करते हैं अपने भोजन बनाने में, उसी तरीक़ा से पेड़ पौधे भी ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, जिसका यूज ह्यूमन और बहुत सारे एनिमल्स और बर्ड उसका करते हैं। तो ये प्रोसेस को ही interdependence of plants and animal कहेंगे। इसके लिए हम लोग देख सकते हैं कि अगर मान लिया जाए किसी भी प्लांट्स की संख्या अगर अधिक हो जाती है तो उस कंडीशन में उसे सी ओ टू अधिक चाहिए, लेकिन उसे सी ओ टू अधिक मात्रा में मिलेगी नहीं, इस कारण से आ, बैलेंस बिगड़ जाएगा। उसी तरीक़ा से अगर पेड़ उसी प्रकार तरीक़ा से अगर बर्ड्स या एनिमल की संख्या ज़्यादा हो जाती है तो उनको भी अधिक से अधिक ऑक्सीजन चाहिए। अगर पेड़ पौधे की अगर कम ऑक्सीजन पेड़ पौधे अगर कम होंगे तो वो उतनी ऑक्सीजन नहीं दे पाएँगे तो वो भी सही ढंग से लाइफ को स्पेंड नहीं कर सकते और इस तरीक़ा से वो भी वो मर जाएँगे। तो इसलिए एक दूसरे को डिपेंड रहने के लिए दोनों का संतुलन बना रहना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए हमें चाहिए कि हमें इन सभी चीज़ों को अधिक से अधिक प्रोटेक्ट करने का काम करेंगे। तो इस तरह से ये चैप्टर कंप्लीट हुआ। मुझे आशा है कि आप लोगों को ये छोटा सा वीडियो जो कि इन्वायरमेंटल स्टडी से है अच्छा लगा होगा। बाकी का वीडियो कल या नेक्स्ट क्लास में भेजा जाएगा। तब तक के लिए thank you. Please इसे लाइक और शेयर या सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।